कर्मचारी महासंघ की मान्यता को लेकर बात करेंगे और टीजीटी का शेड्यूल जो है वो भर्ती शेड्यूल जारी हो गया है। क्या कुछ उस शेड्यूल में नया है उसकी जानकारी आपको हम देंगे। तो पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव की घोषणा हो चुकी है। सात से तीस नवंबर के बीच ये चुनाव होने हैं। तीन दिसंबर को चुनाव परिणाम घोषित किए जाएँगे। मिजोरम में सात नवंबर को चुनाव होंगे, जबकि छत्तीसगढ़ में दो चरणों में सात नवंबर और सत्रह नवंबर को मतदान की तारीख रखी गई है। मध्य प्रदेश में इसी तरह से सत्रह नवंबर को एक ही दिन में मतदान किया जाएगा। वहीं राजस्थान में भी तेईस नवंबर को जो है वो मतदान रखा गया है। तेलंगाना में तीस नवंबर को चुनाव होंगे और हिमाचल से आपको बता दें कि तीस अधिकारियों की चुनावी ड्यूटी लगाई गई है। इसमें 20 आईएएस अधिकारी हैं और <clears throat> 10 आईपीएस अधिकारी हैं जो इस दौरान चुनाव ड्यूटी पर रहेंगे। तो आपको बता दें कि 20 आईएएस अधिकारी और 10 आईपीएस अधिकारी जो थे, जो हैं हिमाचल प्रदेश के, वो अभी दो दिन पहले ही दिल्ली से वापस लौटे हैं, जहाँ पर एक ट्रायल जो है वो चुनाव आयोग का करवाया गया है। अब वो पूरी तरह से चुनाव आयोग की ड्यूटी में है और कभी भी उनकी अलग अलग स्थानों पर इन राज्यों में चुनाव ड्यूटी लग सकती है। तो इससे राज्य में सरकार का कामकाज भी प्रभावित होगा, क्योंकि पाँच राज्यों के विधानसभा चुनावों के बाद यहाँ पर लोकसभा, देश में लोकसभा का चुनाव भी होना है और उस दौरान भी अधिकारी जो है वो चुनावी ड्यूटी पर रहेंगे। तो कामकाज पर यानी गुड गवर्नेंस पर जो है वो थोड़ी दिक्कत सरकार को यहाँ पर झेलनी पड़ सकती है। अन्य खबरों की बात करें तो प्रदेश सरकार के जो मंत्री हैं, मंत्रियों के साथ लगे हुए निजी सचिवों की हमने आपको पहले भी एक जानकारी आपसे साझा की थी। उनको लेकर पाबंदी के एक आदेश जो है वो सरकार की तरफ से जारी कर दिए गए हैं। मुख्यमंत्री के निर्देशों के बाद ये आदेश जारी हुए हैं। मंत्रियों के साथ लगा हुआ निजी स्टाफ जो है वो हस्ताक्षर नहीं कर सकेगा। विभागीय सचिवों को जो लेटर भेजे जाते हैं मंत्रियों की तरफ से, उस पर इनके हस्ताक्षर नहीं होंगे। कोई भी पत्र जो है वो इनकी तरफ से नहीं जाएगा। प्रोटोकॉल जो बनाया गया है, जो पुरानी व्यवस्था चल रही थी, उस प्रोटोकॉल को रिवाइज करके जो है वो नए आदेश जारी कर दिए गए हैं। इसमें निजी सचिवों में भारी नाराजगी भी देखने को मिल रही है। सचिवालय में उन्होंने खासा बवाल जो है वो इस पर मचाया हुआ है। प्रशासनिक सुधार विभाग से जो आदेश जारी हुए हैं उसमें साफ कहा गया है कि पुरानी व्यवस्था से पुरानी व्यवस्था जो है वो अब लागू नहीं रहेगी। काफ़ी ज़्यादा दिक्कत उस व्यवस्था से हो रही है, क्योंकि मंत्री जो चाहते हैं वो बात सही तरीके से विभागीय सचिवों तक नहीं पहुंच पाती और ऐसे में गलत आदेश जारी हो रहे हैं। तो इन गलत आदेशों को रोकने के दृष्टिगत ये ये इंतजाम अब किया गया है कि मंत्री खुद जो है वो विभागीय सचिवों को अपनी सिफारिश भेजेंगे, उनके हस्ताक्षर से उनका डीओ नोट जो है वो जाएगा, तभी उसको जो है वो इंप्लीमेंट किया जाएगा। तो बीच में जो कड़ी थी, विभागीय जो सचिव हैं, <clears throat> निजी सचिव जो मंत्रियों का स्टाफ है, उस कड़ी को जो है वो बीच में से हटा दिया गया है। आज दिल्ली में कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक हुई है और इसमें मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू भी जो है वो मौजूद रहे और सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू अभी दिल्ली में है और उनका कल सुबह जो है वो आने का कार्यक्रम बताया जा रहा है। तो कल सुबह मुख्यमंत्री के लौटने का कार्यक्रम है। वह दिल्ली की बैठक में जो है वो शामिल रहे, जहां उन्होंने प्रदेश के राजनीतिक हालातों को लेकर अपनी बात भी रखी। उन्होंने वहां पर बताया कि किस तरह से प्रदेश सरकार ने आपदा प्रभावितों के लिए विशेष पैकेज यहां पर लाया था। सीएम ने वहाँ पर बताया कि आपदा प्रभावितों के लिए पैंतालीस सौ करोड़ रुपए का विशेष पैकेज दिया गया है। राहत कार्य यहाँ पर किस तरह से किए गए, केंद्र सरकार ने अब तक कितनी मदद की है और कोई भी अतिरिक्त रूप से विशेष आर्थिक मदद हिमाचल प्रदेश की नहीं की गई है। लोकसभा चुनाव को लेकर जो है वो रणनीति बनाई गई है कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में। उसमें पाँच राज्यों के जो चुनाव होने हैं उन चुनावों को लेकर भी जो है वो वहाँ पर रणनीति बनाई गई है और हिमाचल प्रदेश से मुख्यमंत्री की भी ज़िम्मेदारी जो है वो पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव में बतौर वहाँ पर प्रचार के लिए जो है वो मुख्यमंत्री की ड्यूटी वहाँ ज़रूर लगेगी। तो वहाँ पर रणनीति बनी है कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में और सीएम अब वापस लौटेंगे कल और वापस लौटने के साथ ही शिमला में डीसी और एसपी की जो है वो बैठक, महत्वपूर्ण बैठक यहाँ पर ली जाएगी। अब बात करेंगे कर्मचारी महासंघ की मान्यता को लेकर, तो आपको बता दें राजपत्रित कर्मचारी सेवाएँ महासंघ की मान्यता को लेकर कर्मचारी अब इंतजार कर रहे हैं और मुख्यमंत्री और सरकार के इशारे का उनको इंतजार है, क्योंकि सरकार को मान्यता के लिए जो है वो पत्र सौंप दिया गया है, दावा जो है वो किया गया है मुख्यमंत्री से। जो प्रदीप ठाकुर हैं उन्होंने मान्यता का दावा जो है वो सीएम के सामने जताया है। अब तक इस पर सरकार से कोई निर्देश जो है वो जारी नहीं किए गए हैं। दूसरी तरफ कर्मचारी मांगों को लेकर एजेंडा बनाने की तैयारी यहाँ पर चल रही है। लगातार जिलों में बैठकों का दौर चल रहा है। छह जिलों में अब तक बैठकें हो चुकी हैं। इसके बाद विभागीय स्तर पर भी बैठकें होंगी। मान्यता के ऐलान के बाद जेसीसी बैठक भी फाइनल की जाएगी। इंतजार केवल मान्यता मिलने का है और देखना होगा कि कब तक जो है वो सरकार इस संगठन को, इस महासंघ को अपनी मान्यता प्रदान करती है, जिसके बाद कर्मचारियों के कई सारे मसले हैं जिनको जेसीसी की बैठक में हल किया जाना है। तो कर्मचारी भी इंतजार कर रहे हैं कि उनके किसी महासंघ को जो है वो सरकार मान्यता दे, ताकि सरकार से पहले इस कर्मचारी महासंघ के नेताओं के सामने जो है वो कर्मचारी अपने मुद्दों को उठा सकते हैं। महंगी बिजली की मार हिमाचल प्रदेश के लोगों पर ना पड़े, इसके लिए व्यवस्था की जा रही है, क्योंकि सरकार ने वाटर सेस जो है वो लागू कर दिया है। बिजली बोर्ड के प्रोजेक्टों पर भी उसका असर सीधे रूप से पड़ेगा। ऐसे में साफ है कि उपभोक्ताओं पर अगर वाटर सेस लगता है तो उपभोक्ताओं पर इसका बोझ आएगा, मगर सरकार ने यह तय किया है कि वो बिजली बोर्ड को इसकी एवज में कंपनसेशन देगा, मुआवजा राशि देगा, ताकि उपभोक्ताओं पर सीधे रूप से कोई बोझ ना आए। तो इसके लिए राज्य बिजली बोर्ड की तरफ से सरकार को पत्र लिख दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि वो बोर्ड को मुआवजा राशि देना शुरू कर दे ताकि उपभोक्ताओं पर इसका बोझ, अतिरिक्त बिजली के बिल का जो है वो बोझ ना पड़े। वैसे अभी आपको बता दें वाटर सेस का जो मामला है वो अदालत में है और हाई कोर्ट से अब तक इस पर कोई भी ऑर्डर नहीं आया है, लेकिन यहाँ पर वाटर सेस कमीशन का गठन हो चुका है और उसने बिजली परियोजनाओं को बिल देना जो है वो शुरू कर दिया है। मगर उससे पहले यहाँ प्रक्रिया जो है वो शुरू हो चुकी है और इस प्रक्रिया के तहत अब राज्य बिजली बोर्ड ने सरकार को पत्र लिखा है कि उसे कंपनसेशन दी जाए ताकि वो भी वाटर सेस की जो बिलिंग है, का जो बिल है वो सरकार को चुकता कर सके। अभी तक निजी परियोजनाएं जो है वो अदालत में गई हुई है, हाई कोर्ट से कोई ऑर्डर नहीं आया है और वो लोग तब तक इंतजार करेंगे जब तक अदालत का आदेश नहीं आ जाता। लेकिन बिजली बोर्ड जो अदालत में नहीं गया है और सरकार को उसे जो है वो वाटर सेस चुकता करना है, ऐसे में सरकार को भी कंपनसेशन देना होगा, अन्यथा पूरा भार जो है वो प्रदेश के आम बिजली उपभोक्ताओं पर पड़ जाएगा। स्कूलों की टाइमिंग को लेकर बात करें तो स्कूल टाइमिंग में बदलाव की तैयारी भी की जा रही है। समर वैकेशन के स्कूल और ग्रीष्मकालीन जो समर वैकेशन के और स्कूल और जो विंटरकालीन जो स्कूल है, विंटर वैकेशन वाले स्कूल है, उनके, उनमें मौसम आधार पर जो है वो इस सत्र में छात्रों की टाइमिंग में बदलाव की छूट दी गई है। दरअसल आपदा में प्रभावित जो स्कूल है वहाँ पर पढ़ाई को कवर करने के लिए सरकार ने यह निर्णय लिया है कि <clears throat> यहाँ स्कूल में बदलाव किया जाए, एक्स्ट्रा क्लासेस यहाँ पर जो है वो ली जाए, लेकिन शिक्षकों ने भी इसको लेकर जो है वो सवाल उठाए हैं। रेमेडियल क्लासेस में छुट्टी वाले दिन छात्र जो है वो नहीं पहुंच रहे हैं, ऐसा बताया जा रहा है। शिक्षकों ने मामला इसका उठाया और कहा है कि ऑनलाइन ही एक्स्ट्रा क्लासेस जो है वो चलाई जानी चाहिए। तो हर घर पाठशाला में ऑनलाइन मटीरियल डालने की मांग की जा रही है शिक्षकों की तरफ से। जिलों में रिमीडियल क्लासेस का अलग शेड्यूल बनाने की बात की जा रही है। तो राजकीय टीजीटी अध्यापक संघ ने सरकार को इस संबंध में पत्र भेजा और कहा है कि जिन स्कूलों में आपदा में अवकाश हुए हैं उन्हीं स्कूलों में शर्त को लागू किया जाए, ना कि सभी स्कूलों में। आपको बता दें कि सरकार ने रोज एक घंटा एक्स्ट्रा क्लासेस के लिए लगाने के निर्देश दिए हैं। तो ऐसे में कई स्कूलों में जो है वो छुट्टियों का शेड्यूल बदल सकता है, वहां पर एक्स्ट्रा क्लासेस लगाने के लिए इस तरह की व्यवस्थाएं अपने स्तर पर स्कूल प्रबंधन जो है वो ले सकते हैं। शिक्षण संस्थानों के मापदंडों को तय करने के लिए कमेटी का गठन सरकार ने किया है। आज इसकी अधिसूचना जारी हुई। कमेटी, ये जो कमेटी शिक्षा सचिव की अध्यक्षता में बनी है, इसमें शिक्षा को लेकर जो है वो कई बड़े फैसले जो है वो लिए जाएंगे। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर इस कमेटी के अध्यक्ष बताए जा रहे हैं और शिक्षा सचिव कमेटी के सदस्य हैं, सदस्य सचिव होंगे। उस शिक्षा निदेशक को सदस्य सचिव बनाया है, माफ कीजिएगा, और शिक्षा सचिव को सदस्य बनाया है, जबकि प्रारंभिक शिक्षा निदेशक भी इसमें सदस्य रखे गए हैं। वहीं साथ में ज्वालामुखी के विधानसभा क्षेत्र के जो विधायक हैं संजय रत्न, उनको गैर सरकारी सदस्य के रूप में इसमें शामिल किया गया है। तो कमेटी की बैठक हर तीन महीने में होगी। शिक्षा क्षेत्र में किस तरह के बदलाव लाए जा सकते हैं, कैसे वो बदलाव जो है वो बच्चों के हित में होंगे, सरकार के हित में होंगे, शिक्षा के हित में होंगे, इसको लेकर जो है वो अपनी सिफारिश ये कमेटी जो है वो सरकार को देगी। तो योजनाओं पर इस पर अपडेट जो है ली जाएगी। इसके साथ साथ स्कूलों के नाम परिवर्तन को लेकर भी जो है वो ये कमेटी अपनी जानकारी देगी और बताएगी कि किस किस स्कूल का नाम जो है वो बदला जा सकता है, आखिर क्यों वहां पर नाम बदलना चाहिए। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग में टीजीटी भर्तियों का शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया गया है। शिक्षा विभाग ने आज ये प्रारंभिक शिक्षा विभाग ने ये शेड्यूल <coughs> जारी किया है टीजीटी भर्ती को लेकर। तो 6 नवंबर से 15 नवंबर तक काउंसलिंग की जाएगी। कुल आठ सौ अट्ठानवे पदों के लिए जो है वो भर्ती की जानी है। इसमें टीजीटी आर्ट्स के 420 पद शामिल हैं, जबकि टीजीटी नॉन मेडिकल के 306 पद हैं। टीजीटी मेडिकल के एक सौ बहत्तर पदों के लिए जो है वो भर्ती होगी। एनसीटीई के आरएनपी रूल्स के तहत ये भर्तियां की जाएंगी। सभी भर्तियां अनुबंध आधार पर होंगी। पे मैट्रिक्स भी इसमें जारी कर दिया गया है। आपको बता दें इसमें कुछ वर्गों को बैच वाइज भर्ती के लिए जो है इसमें राहत भी दी जाएगी। एज लिमिट में इसमें राहत देने की बात कही गई है कि अगर अठारह से पैंतालीस साल की जो एज इसमें रखी गई है, अगर पैंतालीस साल से ऊपर किसी की आयु हो जाती है लेकिन वो पैंतालीस साल से पहले उसने अपना पंजीकरण करवा रखा है, तो उसे इसमें सरकार के निर्णय के मुताबिक राहत प्रदान की जाएगी। तो ऐसे में टीजीटी भर्ती का अब शेड्यूल ये जारी हो चुका है काउंसलिंग का, और इसके बाद जो है वो भर्तियों का सिलसिला यहाँ पर शुरू कर दिया जाएगा।